Kranti Parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के बीच में लेकर आया हूँ योग की एक नई जानकारी। लेकिन शुरुआत करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तब आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि सारी जानकारी आपको सही समय पर मिल सके। आज हम बात करने वाले हैं कर्मचारी राज्य बीमा निगम आदर्श अस्पताल की। इसको E S I C model hospital भी कहा जाता है, जो कि अजमेर रोड जयपुर राजस्थान में स्थित है। यहाँ पर योग इंस्ट्रक्टर के रूप में योग की वैकेंसी आई हुई है, लेकिन बहुत सारी बातें आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। पहली बात है, यहाँ पर लिखा हुआ है फुल टाइम योग इंस्ट्रक्टर। बहुत सारे योग साधकों को लग सकता है कि यहाँ की जो वैकेंसी है वह फुल टाइम मतलब परमानेंट योग की वैकेंसी है, तो ध्यान रखिएगा यह वैकेंसी परमानेंट नहीं है। यहाँ पर फुल टाइम से मतलब है आपको मंडे टू फ्राइडे 9 से 4 बजे तक काम करना पड़ेगा, सैटरडे आपको 9 से 1 बजे तक काम करना पड़ेगा, लंच टाइम आपका 1 से 1:30 बजे तक रहेगा, मंथली आपको एक लीव भी मिलेगी। इसलिए इन्होंने यहाँ पर फुल टाइम कहा है, क्योंकि मोस्टली जो योग की वैकेंसी आती हैं वह 1 से 2 घंटे की रहती हैं। जैसे अभी उत्तर प्रदेश में आ रही हैं तो आपको दिन में 1 घंटे ही काम करना होता है, लेकिन यहाँ पर जो वैकेंसी है वह फुल टाइम मतलब दिन भर आपको यहाँ पर काम दिया जाएगा, इसलिए इन्होंने यहाँ पर फुल टाइम योग वैकेंसी लिखा हुआ है। सैलरी आपको सत्ताईस हज़ार रुपये पर मंथ मिलने वाली है। अधिकतम आपकी वैकेंसी 3 साल तक चल सकती है। हर साल आपका काम रिन्यू होता जाएगा, अधिकतम 3 साल तक, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप सीधे आवेदन नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर साफ लिखा हुआ है एनजीओ के माध्यम से आपको अपना फॉर्म भेजना पड़ेगा या फिर आपको प्रतिष्ठित संस्थान के माध्यम से अपना फॉर्म देना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। आप स्वयं जाकर यहाँ पर फॉर्म सबमिट नहीं कर सकते। पहली बात तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा पहले आपको फॉर्म नहीं भेजना है, आपको अपने साथ में फॉर्म को लेकर जाना है। पहले वहाँ पर फॉर्म आपका सबमिट होगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा, लेकिन प्रतिष्ठित संस्थान के माध्यम से आपको जाना पड़ेगा या फिर एनजीओ के माध्यम से आपको काम करना पड़ेगा। यदि आप सीधे फॉर्म को लेकर जाते हैं तब आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, इसलिए आपको सीधे यहाँ पर नहीं जाना है। किसी भी एनजीओ या फिर प्रतिष्ठित संस्थान से आप संपर्क कर लीजिए, उनके माध्यम से आप वहाँ पर जाइएगा।
क्वालिफिकेशंस के बारे में यदि हम बात करें, यदि आपने एमए या एमएससी योग विषय के साथ किया है तब आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, किसी भी एक्सपीरियंस की आपको आवश्यकता नहीं होगी। यदि आपने डिग्री की है योग विषय के साथ तब भी आप आवेदन कर सकते हैं, किसी भी एक्सपीरियंस की आपको आवश्यकता नहीं होगी। यदि आपने आफ्टर ग्रेजुएशन डिप्लोमा किया है वन ईयर का, तब भी आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन फिर आपके पास वन ईयर एक्सपीरियंस होना आवश्यक है। जो भी प्रतिष्ठित संस्थान या एनजीओ आवेदन करना चाहते हैं वह 20/11/2020 सुबह 9 बजे चले जाएंगे। सबसे पहले आपको बायोडाटा, एक्सपीरियंस, क्वालिफिकेशंस आदि जमा करनी होगी। इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू में आपका सिलेक्शन होगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।